Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत है आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल jrtutorials में। जी हाँ दोस्तों, फिर से एक बेहतरीन मैथ्स का लेक्चर वीडियो मैं लेकर आ चुका हूं दोस्तों। एंड जैसा मैंने प्रॉमिस किया था कि हम नाइन्थ, एट्थ और सेवेंथ स्टैंडर्ड के लिए प्रॉब्लम सेट यानी मैथमेटिक्स का प्रॉब्लम सेट करवाने वाले हैं, तो इसकी शुरुआत ऑलरेडी हमने कर दी है। तो हमने दो दिन लगातार, एक तो पहले भी किया था और आज भी आप देख सकते हो कि नाइन्थ स्टैंडर्ड का लगातार हम मैथ्स वन का Algebra का प्रॉब्लम सेट लेकर आ गए हैं चैप्टर नंबर वन का, ठीक है। लेकिन आपको एक और चीज बताऊं दोस्तों कि यार दो से तीन दिन लगेगा ये प्रॉब्लम सेट को कंप्लीट करने में, क्योंकि यार हम एक ही लेक्चर में पूरा प्रॉब्लम सेट नहीं करवा रहे, हम टुकड़ों में करवा रहे हैं, यानी कि कुछ चार चार पांच पांच एग्जाम्पल्स को हम लेक्चर बाय लेक्चर लाएंगे, यानी कि कुछ ही दिनों के अंदर, ठीक है ना। जैसे कि दो से तीन लेक्चर के अंदर एक चैप्टर कंप्लीट हो रहा है तो समझ लो आपके सात चैप्टर है, आठ चैप्टर है, तो मतलब समझ लो कि लगभग पंद्रह से बीस दिन के अंदर आपका एक पूरा सब्जेक्ट कंप्लीट हो जाएगा। तो आपको बस एक ही काम करना है दोस्तों, हमारे जो वीडियोस हम बना रहे हैं डिजिटल बोर्ड के ऊपर आप लोग के लिए स्पेशली प्रॉब्लम सेट के बना रहे हैं मैथ्स का। और कुछ बच्चे कमेंट करते कि सर साइंस का एक्सरसाइज के कब आएंगे, यार आपके एक्सरसाइज के भी साइंस के आने वाले हैं, कुछ ही दिनों में तैयारी चल रही है दोस्तों। तो आप लोगों को क्या करना है यार, बस ढिंडोरा पिटवा देना है आपके सभी फ्रेंड्स तक कि यार आ चुके हैं सर फिर से सातवीं आठवीं नौवीं के वीडियोस लेके हमारे प्यारे डिजिटल बोर्ड के ऊपर, तो बेहतरीन तरीके से मिलेगा। और बाकी पूरा का पूरा एंटायर सिलेबस के लेक्चर्स जो है वो पूरा कंप्लीटेड है व्हाइट बोर्ड वाले, तो उसको आप जाके देख सकते हो, प्यार दे सकते हो और जितना हो सके कंसेप्चुअल नॉलेज को क्लियर कर सकते हो, ठीक है। चलिए आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले आपको बता दूं कि हमने ऑलरेडी प्रॉब्लम सेट की शुरुआत कर दी थी चैप्टर नंबर वन की, जिसका नाम है सेट। सेट चैप्टर है हमारा, इसकी शुरुआत ऑलरेडी की थी। तो आज Lecture नंबर 2 लाया हूं प्रॉब्लम सेट का, Lecture नंबर 2 लाया है, जिसमें हम लोग क्वेश्चन नंबर फाइव के आगे के करने वाले, यानी कि क्वेश्चन नंबर फोर तक ऑलरेडी प्रीवियस लेक्चर में हमने सॉल्व किया था। अगर आपने नहीं देखा है तो जाओ, जस्ट आपको एक से दो दिन पहले हमारे वीडियो मिल जाएंगे। तो क्वेश्चन नंबर वन टू थ्री फोर पूरा एंटायर हमने कंप्लीट किया था। आज क्वेश्चन नंबर फाइव सिक्स सेवन एट हम लोग कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पे देखो problem set 1 का क्वेश्चन नंबर फाइव क्या बोल रहा है, if number of A is given is twenty, number of A कितना दिया है, ट्वेंटी दिया है, नंबर ऑफ बी ट्वेंटी एट दिया है, ठीक है, number of A union B thirty six दिया है, तो हमें कैलकुलेट करना है number of A intersection B. तो बहुत सिंपल है यार, इसको मतलब इतना सिंपल कोई हो सकता है कि एग्जांपल आप देखो कितना सिंपल है, बार बार वैसे टाइप के ही क्वेश्चंस पूछे जाएंगे आपको एग्जाम में भी, तो मतलब ऐसे क्वेश्चंस डेफिनेटली आने के चांसेस हो जाएंगे। तो करना क्या होता है, आपको कभी भी ऐसा क्वेश्चन दिखा तो फॉर्मूला याद रखना है। फॉर्मूला क्या था हमारा, नंबर ऑफ ए को प्लस करना है नंबर ऑफ बी के साथ, फिर इक्वल करना है number of A union B, ठीक है, फिर plus number of A intersection B, यही फॉर्मूला था हमारा। अब इसमें क्या क्या अवेलेबल है वो डाल दो। नंबर ऑफ ए मेरे पास अवेलेबल है ट्वेंटी, डाल दिया, प्लस नंबर ऑफ बी मेरे पास अवेलेबल है ट्वेंटी एट, डाल दिया, is equal to number of A union B दिया हुआ है थर्टी सिक्स, डाल दिया, plus number of A intersection B दिया नहीं है, हम लोग को निकालने के लिए पूछा है, तो हम लोग उसको एज it is रखेंगे, सेम टू सेम रखेंगे। Number of A union A sorry A intersection B, A intersection का सिंबल है ना ऐसा वाला, ठीक है, समझ में आ गया। अब देखो क्या सॉल्व होता है, twenty plus twenty eight is forty eight, तो फोर्टी एट और थर्टी सिक्स को इधर लेके आ जाओ तो ये हो जाएगा माइनस थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स को ये साइड लाओ तो ये forty eight minus thirty six that will be equal to number of A intersection B. अब यहाँ पे ए इंटरसेक्शन बी इस साइड है, 48 में से 36 माइनस करो, पहले इसको मैं सीधा कर लेता हूं। तो यहाँ पे number of A intersection B को मैं ऐसे लिखता हूं, ठीक है, इज इक्वल टू 48 में से 36 गया, कितना बचेगा दोस्तों, 12 बचेगा। एंड यही हमारा फाइनल आंसर है और यही तो हमें पूछा था। कितनी आसानी से विद इन 10 टू 20 सेकंड्स में दोस्तों आप लोग का आंसर आ गया। और सोचो ये 2 मार्क्स के लिए एग्जाम में पूछता है, अगर आ गया तो कितना बल्ले बल्ले हो जाएंगे आपके, है कि नहीं दोस्तों। तो मुझे कॉमेंट बॉक्स में जरूर से कॉमेंट करके बताना कि आपको पढ़ने में नाइन्थ स्टैंडर्ड का जो है नया हमने प्रॉब्लम सेट की शुरुआत जो ऑलरेडी की है और आगे आगे जब आएगा तो आपको मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है, एफर्ट्स मेरा दिख रहा है कि नहीं यार, बहुत मेहनत लग रही है, ठीक है। हाँ पसीना नहीं निकल रहा है क्योंकि एसी लग चुका है अभी, ठीक है, लेकिन मेहनत उतनी ही है दोस्तों जितना पहले लगता था। करेक्ट है, क्लियर है। चलो आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 था ये, इसकी हमने हमने पूरे अच्छे तरीके से सॉल्व करवा दिया है और उम्मीद कर रहा हूं कि बहुत ईजी तरीके से आपको समझ में आ गया होगा। अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 6 के ऊपर जाते हैं। क्या बोल रहा है क्वेश्चन नंबर 6, देखो ध्यान से पढ़ो। एक न्यूमेरिकल जैसा क्वेश्चन है, यानी वर्ड प्रॉब्लम जैसा क्वेश्चन है, इसको समझो पहले क्या पूछा है। पूछा यह है कि in a class 8 students out of 28 have only dog, मतलब एक क्लास है, वो क्लास में कितने स्टूडेंट है, 28 स्टूडेंट है। तो सबसे पहले तो जो जो आपको समझ में आ रहा है वो लिखते जाओ। तो 28 स्टूडेंट है तो मैं मान लेता हूं कि let U be the set of total student या फिर all student, set of set of all students. हमने मान लिया कि जितने भी पूरे स्टूडेंट्स है उसका वैल्यू क्या है, यू है। तो यू कितना है मुझे बताओ, यू कितना दिया हुआ है, यू का वैल्यू कितना दिया है, 28 दिया है। तो हमने मान लिया कि यू का वैल्यू क्या है, 28 है, ठीक है। नंबर ऑफ यू, माफ कीजिएगा, नंबर ऑफ यू जो है वो कितना है, 28 है। मतलब टोटल यू कितने, कितने स्टूडेंट्स है टोटल, टोटल 28 स्टूडेंट्स है, यहाँ पे दे रखा है उन्होंने, टोटल 28 स्टूडेंट्स है ये हमें दे रखा है, ठीक है। नंबर ऑफ यू कितना हो गया, 28 हो गया, करेक्ट है, ठीक है ना। यहाँ पे इसको करली ब्रैकेट में मत रखो, यहाँ पे मैं इसको मिटाता हूं। यहाँ पे देखो नंबर ऑफ यू, नंबर है ना, तो नंबर को करली ब्रैकेट में नहीं लिखते, नंबर ऑफ यू है ना, इसको और अच्छे से लिखूं, और अच्छे से लिखता हूं, देखो ध्यान से, ठीक है। टाइम लगता है दोस्तों हर एक चीज में, ठीक है ना। अभी तो डिजिटल बोर्ड आ गया तो हमने हमारे पास अवेलेबल है, हम हाथों से मिटा सकते हैं, पहले हमको कपड़ा लगता था, ठीक है ना, क्लीन करने के लिए। अभी सब चीजें चेंज हो चुकी है दोस्तों। तो नंबर ऑफ क्या है बताओ मुझे, यू है ना, तो नंबर ऑफ यू कितना है दोस्तों हमारे पास, 28 है। ये एक चीज हो गया। दूसरा हम मान लेते हैं कि लेट, यहां पे बोला है कि in a class 8 students out of 28 have only dog, मतलब डॉग है और कुछ स्टूडेंट के पास क्या है, 6 स्टूडेंट्स हैव कैट, मतलब एक डॉग होगा और एक कैट होगा। तो मैंने मान लेता हूं कि let D be the set of dog, मतलब मैंने मान लिया कि डॉग के लिए मैं डी ले रहा हूं, ठीक है। और नंबर ऑफ डी कितने हैं हमारे पास, फिर नंबर ऑफ डी कितने, डॉग कितने टोटल, देखो कितने हैं तो टोटल 8 स्टूडेंट्स के पास डॉग है, तो 8 स्टूडेंट्स लिख दिया मैंने। नंबर ऑफ डॉग कितने स्टूडेंट्स के पास है, 8 स्टूडेंट के बाद लिख दिया। फिर एक और चीज मैं लिख सकता हूं यहाँ पे कि let C be the C be the set of cat, यानी कि कैट का अगर मुझे मानना है तो मैंने उसके लिए सी मान लिया। देखो कैट के लिए भी दिया हुआ है, कितने स्टूडेंट है, 6 स्टूडेंट के पास कैट है, तो मतलब नंबर ऑफ सी जो रहेगा मेरा वो कितना रहेगा, 6 रहेगा। ये इतना आपको समझ में आ गया कि नहीं आ गया? देखो बहुत सिंपल है, यहां तक उम्मीद कर रहा हूं कि आपको समझ में आ गया होगा। बहुत सिंपल था, बस उसको जो दिया था हमने लिखा वर्डिंग में, लेट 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 करके लिख दिया और जो नंबर्स दिया था वो लिख दिया। लेकिन यहां पे एक चीज दिया हुआ है कि Ten students have dog and cat both, मतलब दस स्टूडेंट ऐसे भी हैं जिनके पास कैट भी है और डॉग भी है। तो बताओ क्या है उनके पास, कॉमन है ना। कॉमन मतलब क्या होता है, कैट भी है डॉग भी है, मतलब कॉमन है। और कॉमन के लिए हमेशा हम क्या लिखते हैं, इंटरसेक्शन लिखते हैं। यानी कि जो मेरा डॉग है और मेरा कैट है इसका इंटरसेक्शन हो जाएगा, यानी डॉग इंटरसेक्शन कैट। तो number of dog intersection cat का वैल्यू कितना दिया हुआ है, टोटल कितने हैं ऐसे दस स्टूडेंट है। ये समझा, ये कंडीशन हमने कैसे बनाया, आपको समझ में आया कि number of dog intersection cat, intersection मतलब क्या होता है, जब भी कोई कॉमन यूज होता है तो इंटरसेक्शन यूज करते हैं, और टोटल यूज होता है तो यूनियन यूज करते हैं, करेक्ट है। ये पता है आपको, प्रीवियस लेक्चर्स में भी बताया हुआ है, और पूरा इंटायर सिलेबस जो हमने कंप्लीट करा दिया, पूरा चैप्टर्स के जो लेक्चर बाय लेक्चर वीडियो है उसमें भी मैंने बहुत बार बताया हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखो तो नंबर ऑफ क्या बोल रहा है, डॉग इंटरसेक्शन कैट जो है वो कितने हैं, दस है यहाँ पे, ठीक है। मतलब और एक चीज आपको समझना है कि यह पूछा है how many students do not have a dog और कैट। सबसे पहले तो ये निकालना है कि कितने स्टूडेंट्स के पास डॉग और कैट नहीं है, मतलब है ही नहीं, ना डॉग है ना कैट है। लेकिन एक चीज उसके पहले हम लोग को निकालना पड़ेगा, क्या निकालना पड़ेगा, सबसे पहले हमें पता है कि टोटल 28 स्टूडेंट्स है, 28 में से 8 के पास डॉग है और 6 के पास क्या है, कैट है। इतना आपको समझ में आया। लेकिन 10 ऐसे भी स्टूडेंट्स है जिनके पास क्या है, 10 ऐसे भी स्टूडेंट्स है जिनके पास क्या है, डॉग और कैट दोनों है। लेकिन हमें यूनियन भी निकालना पड़ेगा कि टोटल कितने हैं यहाँ पे। तो यूनियन अगर मुझे निकालना है, यहाँ पे थोड़ा सा आपको ध्यान देना पड़ेगा, यानी कि number of dog union cat, अगर मैं डॉग और कैट का टोटल यूनियन करूं, मतलब कितने हैं ऐसे, तो उसको यहाँ पे निकालने के लिए हम लोग यहाँ पे सिंपली क्या कर सकते हैं, अगर आप थोड़ा सा ध्यान दोगे, थोड़ा सा थोड़ा सा थोड़ा सा ध्यान दोगे तो मैं एक यहाँ पे ना आपको एक्सप्लेन करने के लिए यहाँ पे एक चार्ट बनाता हूं। यहाँ पे कैसा चार्ट बनाता हूं देखो, ये मैं बनाता हूं एक बॉक्स, एक बॉक्स बनाता हूं। बॉक्स बनाने के लिए मेरे पास हथियार है। हथियार मतलब क्या, सबसे पहले यहाँ पे मैं इसको मिटा दूं यार, ये वाला मिटा दूं। अब देखो ये मेरे पास हथियार क्या है, ये वाला हथियार है, ये हथियार है मेरे पास, ठीक है। ये मैं क्यों बना रहा हूं, थोड़ा सा ध्यान लगाने के लिए और आपको समझने के लिए बना रहा हूं, ठीक है। अब यहां पे आप थोड़ा सा देखो, मैं दो चीज बना रहा हूं, ठीक है, सॉरी गलत हो गया, यहां पे मैं दो चीज बना रहा हूं, थोड़ा सा ध्यान देना, ठीक है। हाँ अब देखो ये आपको समझ में आ रहा होगा, ये आपको समझ में आ रहा है। अब यहां पे मैं थोड़ा सा लिखने की अलग हैंडराइटिंग में कोशिश करता हूं। सबसे पहले कि टोटल कितने स्टूडेंट्स है, मैंने यू माना था, यू मतलब क्या होता है, यूनिवर्सल सेट होता है एक तरीके से। तो टोटल कितने हैं, 28 है, तो मैंने मान लिया ये पूरा यू है, कितने हैं वैसे 28 है, लिख दिया 28, लिख दिया। ये क्या है 28, इसका कलर मैं चेंज कर लेता हूँ यार, रुको रुको कलर चेंज कर लेता हूँ, आप लोग कंफ्यूज हो जाओगे नहीं तो, ठीक है। मेरे को रखने दो व्हाइट, मैंने व्हाइट ले लिया। अब ये टोटल कितना है 28 है, इसको मैंने मान लिया यू, लेकिन मैंने इसको मान लिया डी, ये डॉग है। डॉग कितने हैं दोस्तों मुझे बताओ, डॉग कितने हैं, 8 है, मतलब इसके अंदर 8 होंगे। टोटल कैट कितने हैं दोस्तों, कितने हैं, 6 है। लेकिन कुछ ऐसे भी है जो दोनों में आते हैं, मतलब ये वाले, तो ये वाला जो पार्ट है इसको मैं नाम दूंगा number of dog intersection cat, इसी को बोलते हैं ना इंटरसेक्शन का पॉइंट, जो दोनों जगह मिल रहा है। तो कितने हैं ऐसे टोटल, ऐसे 10 है, मतलब इसके अंदर जो आएगा वैल्यू वो 10 आएगा। लेकिन एक और चीज आएगा, क्या आएगा कि इस पूरे का यूनियन क्या है, यानी कि हमें इन शॉर्ट ये निकालना पड़ेगा number of dog union cat. तो यहां पे आप देखो कि ये 8 है, ये इसके अंदर भी कितने हैं, 10 है, तो 8 प्लस 10 और इसके इसके पास क्या है, 6, तो 8 प्लस 10 प्लस 6, हम लोग क्या लिखेंगे यहाँ पे, 8 प्लस 10 प्लस 6, तो टोटल कितने हो जाएंगे बताओ, 8 प्लस 6 18, 18 प्लस 6 कितना होता है दोस्तों, 18 टू 24, यानी कि हमारा आंसर कितना आ रहा है, number of dog union cat जो है वो कितना है, 24 है, करेक्ट है। मतलब डॉग और कैट का यूनियन की अगर हम बात करें तो कितने आ रहे हैं वैसे, 24 आ रहे हैं, करेक्ट है। लेकिन ये हमारा आंसर नहीं आया, हमें निकालना है कि how many students do not have, मतलब ना डॉग है ना कैट है भैया, ऐसे कितने स्टूडेंट्स हैं जिनके पास कुछ भी नहीं है, ना डॉग है ना कैट है, तो कैसे आएंगे। मुझे एक चीज पता है कि टोटल कितने स्टूडेंट है, 28 है, तो टोटल अगर मुझे निकालना है, क्या निकालना है कि students, students who do not have, students who do not have cat और डॉग is equal to, is equal to कैसे निकालोगे, टोटल 28 है, या फिर मैं इसके पहले एक स्टेप लिखूंगा, इसके पहले एक स्टेप क्या लिखूंगा कि नंबर ऑफ यू माइनस कर दूंगा number of D union C से, तो हमारा वैल्यू मिल जाएगा। तो नंबर ऑफ यू कितना है, 28 है, टोटल यू है ना 28 है, और number of D union C अभी अभी निकाला हमने 24 है, तो 28 में से 24 माइनस कर दो तो हमारा वैल्यू आ जाएगा 4, मतलब 4 ऐसे स्टूडेंट्स होंगे, लिखो यहाँ पे 4 स्टूडेंट्स, यहां पे ऐसा लिख दो, तो मतलब 4 ऐसे स्टूडेंट्स हैं दोस्तों जिनके पास ना तो डॉग है ना तो कैट है। इस प्रकार से हम लोग इसको निकाल सकते हैं। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये एग्जांपल बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। देख लो किस प्रकार हमने सॉल्व किया हुआ है, और इतना ईजी है, इतना बेहतरीन है कि आपको कोई भी परेशानी नहीं हुई होगी। बहुत ज्यादा सिंपल ये एग्जाम्पल है। क्लियर है? अब आगे बढ़ जाते हैं, हमारे किस पे जाएंगे हम लोग, हमारे अगले एग्जाम्पल की तरफ। चलो फटाफट से जाते हैं। क्या है नेक्स्ट एग्जाम्पल? हाँ, नेक्स्ट एग्जांपल आ गया क्वेश्चन नंबर 7। अब क्वेश्चन नंबर 7 और इजी है, क्या है देखो, represent the union of two sets by Venn diagram. यार वेन डायग्राम बच्चों वाला चीज है, वेन डायग्राम याद है, सर्कल सर्कल बनाने का, उसमें वैल्यूज लिखने का वेन डायग्राम। तो चलो बनाएंगे, वेन डायग्राम बनाना है और कुछ नहीं करना है, सिर्फ डायग्राम बना के छोड़ देना है। एक मार्क्स के क्वेश्चन ऐसे पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आप देखो, ए का वैल्यू दिया है 3 4 5 7, बी का वैल्यू दिया है 1 4 8। तो सबसे पहले वेन डायग्राम बनाने के लिए हमें सर्कल की जरूरत पड़ती है। आप कुछ भी बना सकते हो लेकिन ज्यादातर सर्कल बनाओ, ठीक है। तो आपको क्या करना है, दो सर्कल बनाना है, ये एक सर्कल हो गया, ठीक है, और उसी से थोड़ा सा टच में आपको एक और सर्कल बनाना है। आपने ये सर्कल बना दिया, अब इसमें कुछ वैल्यूज जो है वो लिखो, ठीक है। क्या लिखोगे वैल्यूज, ध्यान देना, कौन सा कलर लूं, ये कलर लेता हूं। अब देखो यहाँ पे इसको मैं मान लेता हूं, ये वाले पार्ट को ए मान लेता हूं, ये वाले सर्कल को मैं बी मान लेता हूं। मान लिया ए के पास क्या है 3 4 5 7, ठीक है, बी के पास क्या है 1 4 8। तो सबसे पहले आप देखो कि ए और बी में दोनों में सेम सेम क्या है। यहां पे आप देखोगे तो 3 है, यहां पे 3 नहीं है, यहां पे 4 है, 4 है, यहां पे भी 5 है, 5 नहीं है, 7 है, 8 नहीं है, मतलब सिर्फ 4 एक ऐसा है जो दोनों में सेम है। तो जो दोनों में सेम होता है वो लिखो यहां पे बीच में, जो दोनों के बीच का जो जगह है ना, जो दोनों के मिलने की वजह से बना है, तो उसको क्या बोलते हैं, इंटरसेक्शन का पॉइंट बोलते हैं। तो इंटरसेक्शन मतलब दोनों में सेम कॉमन क्या है, 4 ही है, सिर्फ 4 ही है, तो यहाँ पे बीच में 4 आ जाएगा। और ए में क्या बच रहा है फिर, ए में है 3 4 5 7, तो 4 तो आपने लिख दिया, तो 3 ये हो गया, 4 ये हो गया, 5 लिख दो, 7 लिख दो कहीं पे, बन गया ए का कॉलम। वैसे बी के लिए 1 4 8 है, बी का वैल्यू क्या है 1 4 8, तो 4 तो आपने लिखा हुआ है ऑलरेडी, तो 1 कहीं लिख दो और बचा 4, 4 इधर आ गया और बचा 8, तो लिख दो कहीं पे भी, तो आ गया आंसर खत्म।
ये हो गया आपका वेन डायग्राम, है कि नहीं? इतना सिंपल। तो आप सोच रहे होंगे सर इतना सिंपल है, यस यार इतना सिंपल है, एक मार्क्स लेके जाओ आराम से, एग्जाम में आ गया तो फुल एक में से एक मार्क्स, कुछ परेशानी नहीं, बस आपको सर्कल प्रॉपर बनाना है, मतलब हाथ से बनाओगे चलेगा लेकिन थोड़ा सा सर्कल जैसा दिखना चाहिए, नहीं तो आप गोज माच के आ जाओगे, कुछ भी वैसा नहीं करना है, अच्छे से करना है, ठीक है। चलो अब जाते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ। अब देखो ये भी है, यहाँ पे भी सर्कल बनाऊंगा मैं, सबसे पहले पहले कलर चेंज कर लेता हूं, सर्कल बनाता हूं, एक सर्कल दो सर्कल, दो सर्कल बनेगा। सबसे पहले सर्कल ले लो, सर्कल ले लिया। अब यहाँ पे एक सर्कल बन गया, दूसरा सर्कल थोड़ा टेढ़ा बन गया, नीचे से लेता हूं, बन गया ये दूसरा सर्कल, दो सर्कल बन गया, करेक्ट है। अब इसका नामकरण दे देंगे, नामकरण करना पड़ेगा ना, नामकरण, तो ये वाले का नाम मैं पी रख दूंगा, पी क्यू है ना, ये ए बी था तो इसके लिए ए बी रखा, ये पी है ये क्यू है, तो ये रख दिया पी क्यू। पी में क्या है, A B C D E F, Q में है L M N E B. अब देखो दोनों में सेम सेम क्या है, सबसे पहले क्वेश्चन में से ही देखो सेम सेम क्या है, यहाँ पे ए नहीं है, बी नहीं है, बी है, देखो ये बी और यहाँ पे भी बी है, तो बी मेरा एक कॉमन हो गया, तो यहाँ पे लिख दो बी, जो कॉमन है सबसे पहले लिखने का, तो बी मेरा कॉमन है लिख दिया। उसके बाद देखो सी नहीं है, डी भी नहीं है, ई है, यहाँ पे भी ई है, यहाँ पे भी ई है, तो सबसे जो कॉमन है वो लिख दिया, बी और ई मेरे कॉमन है, बाकी सब जो है वो एज इट इज आ जाएंगे। तो सबसे पहले आपका जो पी है ना उसमें बी और ई हट गया, बी और ई जो है आपने पहले लिख दिया, तो क्या बच रहा है, ए बच रहा है, सी बच रहा है, डी बच रहा है, एफ बच रहा है, तो लिख दो यहाँ पे कहीं पे भी आपकी मर्जी, ए लिख दो, सी लिख दो, डी लिख दो, और क्या बच रहा है, एफ बच रहा, लिख दिया। सेम इसमें क्या बच रहा है, ई और बी लिख दिया, तो एल एम एन बचा है, तो एल आ गया कहीं पे, एम आ गया कहीं पे, एन आ गया कहीं पे, आपकी मर्जी जहां लिखना है लिख दो, इसके अंदर ही होना चाहिए। ये बन गया आपका वेन डायग्राम। <laughs> है कि नहीं? कितना सिंपल यार वेन डायग्राम, कितना आसानी से आपने बना लिया, और इससे ज्यादा सिंपल मुझे लगता नहीं कोई भी एग्जांपल आ सकता है। करेक्ट है, क्लियर है, आगे बढ़ जाए। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, जो कि होगा हमारा इसके क्वेश्चन नंबर 7 का तीसरा एग्जांपल। देखते हैं क्वेश्चन नंबर 7 का तीसरा एग्जांपल किस प्रकार दिया हुआ है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये देखो आ गया तीसरा एग्जांपल। क्या बोल रहा है क्वेश्चन में, x is equal to x such that x is a prime number between 80 to 100। X क्या है, प्राइम नंबर है, तो सबसे पहले x का वैल्यू निकालते हैं हम लोग। तो x का वैल्यू प्राइम नंबर होना चाहिए 80 से 100, 80 से 100 के बीच में प्राइम नंबर। प्राइम नंबर मतलब क्या होता है, जो खुद के टेबल में आता है और 1 के टेबल में आता है, ठीक है। तो खुद के टेबल में 80 तो आएगा, 81 ले सकते हैं क्या नहीं, 89 के टेबल में आता है, 82 बहुत सारे टेबल में आता है, 83 आता है क्या किसी के टेबल में, 83 नहीं आता है ना, तो 83 आ जाएगा मेरा। 83 किसी के टेबल में नहीं आता है, खुद के टेबल में आएगा और बाकी किसी के टेबल में नहीं आएगा, ठीक है ना। 84 आ जाता है, 85 भी आ जाता है, 86 भी किसी के टेबल में आएगा, 87 किसी के टेबल में नहीं आता है, तो 87 आ गया। फिर 88, 89 भी आ जाता है, 89 आता है क्या नहीं, 89 किसी के टेबल में नहीं आता है, 89 किसी के टेबल में नहीं आता है, ओके ठीक है। और कौन सा प्राइम नंबर है, 89, 90, 90 भी आता है, 91 भी आता है, 92 भी आता है, 93 आता है क्या, 93 किसी के टेबल में आता है क्या, 93, 93 के टेबल में आता है ना, 93, 93 नहीं ले सकते, 94 ले सकता हूँ, नहीं ले सकता हूँ, 94 भी, 95 तो टेबल में 96 भी आता है, 97 किसी के टेबल में आता है क्या, 97 शायद किसी के टेबल में नहीं आता है, ठीक है ना, 97 किसी के टेबल में नहीं आता है, ठीक है, 97, हाँ 97 किसी के टेबल में नहीं आता है, करेक्ट है, ये हो गया। अब 98 नहीं आता है, 99 भी नहीं आता है, ठीक है, 100 भी नहीं आता। चलो ये इतना हो गया। अब यहाँ पे आप ध्यान दो, 83 है, 87 है, ठीक है ना, 83 हो गया, 87 हो गया और 18, 87 किसी के टेबल में आता है क्या? सुना सुना लग रहा है, चेक कर लेते हैं ना एक बार। 5 के टेबल में, 2 के टेबल में, 3, 13, 13, 13 5 जा, 13 5 जा, नहीं 87, 87 किसी के टेबल में नहीं आता है ना, एक बार चेक कर लो, क्रॉस चेक कर लो आप लोग भी, कैसे थोड़ा कंफ्यूजन होता है ना कभी कभी, तो क्रॉस चेक कर लेने का यार 13 के टेबल में 13 5 जा, नहीं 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 87 किसी के टेबल में नहीं आता है, तो हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं ये चीज। अब वाई का देखो, वाई, वाई का देखो, y is a odd number between 90 to 100, 90 to 100 के बीच में ऑड नंबर क्या आता है? सबसे पहले 91 आएगा, 93 आएगा, 95 आएगा, 97 आएगा, 99 आएगा, ये ऑड नंबर आ गया, ये इसके बीच में, करेक्ट है, क्लियर है, ठीक है। अब यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दो, थोड़ा सा ध्यान दो, ठीक है। फोर्टीन, फोर्टीन के टेबल में जाता है क्या? फोर्टीन फाइव जा सेवेंटी, फोर्टीन सिक्स जा एटी फोर, नहीं सिक्सटीन, नहीं एटी सेवन किसी के नहीं जाता है ना, बराबर ना, इसको छोड़ दो फिर, बराबर है ये, हम लोग जो कर रहे हैं बराबर कर रहे हैं, ठीक है। मुझे थोड़ा डाउट आ गया कि यार थोड़ा गड़बड़ हो रहा है क्या, ये इतना बराबर है, एक्स और वाई का वैल्यू हमने निकाल दिया, इसमें से हमने इसको क्या कर दिया, जो हमारा सेट बिल्डर फॉर्म था उसके हिसाब से हमने लिख दिया, वैल्यू लिख दिया इसका। अब यहाँ पे क्या करना है, हमको निकालना है एक्चुअल में, ये कंडीशन क्या है, ये क्वेश्चन क्या, किस, किसका, ये वेन डायग्राम का क्वेश्चन है, मतलब हमें इन शॉर्ट क्या करना है, वेन डायग्राम बनाना है। तो वेन डायग्राम बनाने के लिए क्या लगेगा आपको, सर्कल लगेगा। तो सबसे पहले आप लिख दो यहाँ पे एक बड़ा सर्कल यहाँ पे बना दिया, और इसी से रिलेटेड एक और बड़ा सर्कल आपने बना दिया, ये सर्कल बना दिया। अब इसमें हम लोग वैल्यू लिखेंगे, ठीक है। तो चलो फटाफट से वैल्यू लिखते हैं। ये किसका बनेगा, ये एक्स का बनेगा, ये किसका बनेगा, ये वाई का बनेगा, ठीक है। तो एक्स और वाई, मुझे बात बताओ कि दोनों में सेम सेम क्या है, सेम सेम कुछ भी दिख रहा है क्या? सेम सेम कुछ भी नहीं दिख रहा है, सिर्फ एक 97 यहाँ है, एक 97 यहाँ है, यानी कि 97 जो है वो दोनों में सेम है। तो मैंने एक लिख दिया 97, ठीक है, दोनों में सेम जो था वो लिख दिया। बाकी यहाँ पे जो भी बच रहा है वो लिख दो। यहाँ पे क्या बच रहा है, 83 बच रहा है, 87 बच रहा है, 89, 89 किसी के टेबल में जाता है क्या? सुना सुना लग रहा है, नहीं 89 भी नहीं जाता है, बराबर है, हम लोग ने बराबर किया है, टेंशन मत लो, ठीक है ना। आप एक बार क्रॉस चेक कर रहे ना, फिर भी 97 हो गया। अब यहाँ पे देखो क्या बच रहा है, 97 चला गया तो ये वाई वाले में क्या बच रहा है, 91 बच रहा है, 93 बच रहा है, ये 95 बच रहा है, 97 तो चला गया और ये 99 बच रहा है। बन गया आपका वेन डायग्राम खत्म, ये आ गया आपका आंसर, ठीक है, वेन डायग्राम आपका बन गया। This is your Venn diagram, clear है? क्लियर है कि नहीं? तो उम्मीद कर रहा हूं कि यार ये भी आपको समझ में आ गया होगा। बहुत सिंपल था वेन डायग्राम, ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में पूछेंगे वेन डायग्राम के और आपको एक मार्क्स के लिए आएगा। तो मुझे ऐसा पूरा उम्मीद है कि आप लोग उसको बिंदास सॉल्व करके दिखा सकते हो, है कि नहीं दोस्तों? चलिए आगे बढ़ जाते हैं, देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? अरे बाप रे, देखो एक बहुत बेहतरीन क्वेश्चन आया, क्या बोलता है देखो, इसको समझो। Write the subset relation between the following set. पहला है x is equal to set of all quadrilateral, y का वैल्यू है सेट ऑफ ऑल rhombus, s का वैल्यू है सेट ऑफ ऑल स्क्वायर्स, t का वैल्यू है set of all parallelograms and v का जो वैल्यू है वो है सेट ऑफ ऑल रेक्टेंगल्स। मतलब ये सभी में सबसेट कौन कौन किसका किसका है वो हम लोग को बना के लिखना है। बहुत सिंपल है, हम लोग बना लेंगे। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे देखते हैं। तो मुझे एक बात बताओ, सबसे पहले यहाँ पे समझने की कोशिश करते हैं, यहां पे एक वर्ड लिखा है क्वाड्रिलेटरल, करेक्ट है? ये रोम्बस है, ये स्क्वायर है, ये पैरेललोग्राम है, ये रेक्टेंगल है। मुझे एक बात बताओ कि जितने भी ये है, जितने भी आपका आ, क्या बोलते हैं इसको, रोम्बस है, चाहे स्क्वायर है, पैरेललोग्राम है, चाहे रेक्टेंगल, ये सब है क्या? ये एक्चुअल में क्वाड्रिलेटरल है। तो हम लोग इन शॉर्ट क्या बोल सकते हैं कि ऑल द रोम्बस, हम लोग क्या बोल सकते हैं कि जितने भी क्या है दोस्तों रोम्बस है, जितने भी दोस्तों इसमें यहाँ पे स्क्वायर है, जितने भी इसके अंदर पैरेललोग्राम है, प्यार से ले लो ग्राम है इसमें, ठीक है, प्यार से ले लो ग्राम, ठीक है, तो प्यार से ले लो ग्राम है। और दूसरा कौन सा बच रहा है, रेक्टेंगल। तो ये जो रेक्टेंगल है, चाहे चारों जो चीजें मैंने बोली ये सभी क्या है, ऑल आर क्या है, क्वाड्रिलेटरल। ये सभी के सभी क्या है, क्वाड्रिलेटरल है दोस्तों, ये सभी के सभी क्वाड्रिलेटरल है। तो मतलब इन शॉर्ट में इसका सबसेट कैसे बना सकता हूं, हम लोग रोम्बस के लिए क्या लिख रहे हैं, रोम्बस कहां है, देखो ये रोम्बस, तो रोम्बस के लिए क्या है, वाई है, यानी कि वाई इज द सबसेट, ये सबसेट का सिंबल है, तो वाई है सबसेट किसका है, सब सब क्वाड्रिलेटरल के सबसेट ना, क्वाड्रिलेटरल का क्या है, एक्स है, तो y is the subset of x, ये हो गया पहला। स्क्वायर के लिए एस माना है, देखो स्क्वायर का किधर है, स्क्वायर के लिए एस माना है ना, तो s is the subset of x, ठीक है, ये भी हो गया। पैरेललोग्राम के लिए क्या माना है, पैरेललोग्राम के लिए टी माना है, तो मतलब टी मेरा ये भी सबसेट है किसका, एक्स का, यानी क्वाड्रिलेटरल का। उसके अलावा रेक्टेंगल के लिए क्या माना है, रेक्टेंगल we है, तो v is also a subset of x। मतलब इन शॉर्ट इसका मतलब ये हुआ कि y मतलब क्या है, रोम्बस, तो रोम्बस भी मेरा क्या है, क्वाड्रिलेटरल है, क्वाड्रिलेटरल का सबसेट है, स्क्वायर भी क्वाड्रिलेटरल का सबसेट है, पैरेललोग्राम भी क्वाड्रिलेटरल का सबसेट है, रेक्टेंगल भी क्वाड्रिलेटरल का सबसेट है, क्योंकि ये सभी चीज, ये सभी जो डायग्राम्स है, ये सभी एक क्वाड्रिलेटरल ही होते हैं ना, having the four sides. Clear है, समझ में आ गया? तो ये इसके अंदर पहला कंडीशन था। और भी कुछ कंडीशंस निकलते हैं क्या, चेक करो, देखो ध्यान से, और कंडीशंस निकलते हैं क्या इसमें। आपको एक चीज समझ में आ रहा होगा, कंडीशंस यहां पे आपको दिया हुआ है कि जितने भी यहां पे, जितने भी आपको यहां पे दिख रहा है दोस्तों स्क्वायर, जितने भी स्क्वायर जो आपको दिख रहे हैं वो स्क्वायर एक्चुअल में क्या होता है, रेक्टेंगल होते हैं और पैरेललोग्राम होते हैं, और, और क्या होता है दोस्तों यहाँ पे रोम्बस होते हैं। मतलब यहाँ पे हम लोग बोल सकते हैं कि जो स्क्वायर है, ये स्क्वायर जो होता है, ये एक्चुअल में ये स्क्वायर ये रोम्बस भी हो सकता है, स्क्वायर मतलब रोम्बस भी हो सकता है, ठीक है। स्क्वायर जो होता है मतलब देखो ये स्क्वायर होता है ना और ये रोम्बस होता है, तो ये स्क्वायर रोम्बस भी हो सकता है, ठीक है। दूसरा पैरेललोग्राम भी हो सकता है, स्क्वायर जो है वो रोम्बस भी हो सकता है, पैरेललोग्राम भी हो सकता है। देखो पैरेललोग्राम मतलब ऐसा होता है, ये ऐसा भी हो सकता है ना, ठीक है, मतलब स्क्वायर मेरा रोम्बस भी हो सकता है, पैरेललोग्राम भी हो सकता है। इसके अलावा और कुछ बच रहा है क्या, रेक्टेंगल भी हो सकता है, क्योंकि देखो रेक्टेंगल का मतलब ऐसा होता है, तो ये रेक्टेंगल मतलब स्क्वायर भी हो सकता है ना, स्क्वायर रेक्टेंगल भी हो सकता है, तो हम लोग बोल सकते हैं रेक्टेंगल। तो मतलब इन शॉर्ट हम लोग इसका अगर मैं यहाँ पे ये लिखने जाऊं, मतलब वैल्यू लिखने जाऊं हमारा, तो यहाँ पे कैसे लिख सकते हो आप लोग कि स्क्वायर इज अ रोम्बस, तो स्क्वायर के लिए क्या माना है मैंने, एस माना है, तो मतलब एस जो है वो मेरा सबसेट है, किसका सबसेट है, यहाँ पे मैं क्या बोलूंगा रोम्बस, तो रोम्बस क्या है, S is a subset of rhombus, तो रोम्बस के लिए मैंने क्या माना है दोस्तों, रोम्बस के लिए मैंने माना है वाई, यानी कि S is the subset of Y। उसके अलावा क्या लिख सकता हूं कि जो स्क्वायर है मेरा सबसेट है किसका, पैरेललोग्राम का, पैरेललोग्राम क्या है मेरे लिए टी, तो S is also subset of T, और उसके अलावा square is also subset of rectangle, rectangle के लिए क्या माना है, वी माना है, तो ये हमारा हो गया आंसर।
लेकिन इसके अलावा और भी कुछ कंडीशंस है क्या, थोड़ा सा चेक कर लो। इसके अलावा मेरा और भी कुछ कंडीशन है क्या, वो चेक कर लो। तो यहाँ पे आपको पता चलेगा कि जितने भी रोम्बस होते हैं या फिर रेक्टेंगल होता है, ये सभी के सभी क्या होते हैं, पैरेललोग्राम होते हैं। तो मैं क्या लिखूंगा यहाँ पे कि every rectangle, every rectangle and rhombus, जितने भी रेक्टेंगल होते हैं चाहे रोम्बस होते हैं, वो क्या होते हैं दोस्तों, ये पैरेललोग्राम होते हैं। ये भी हमारा एक कंडीशन यहाँ पे बनेगा, ठीक है। जितने भी रेक्टेंगल होते हैं और रोम्बस होते हैं ये पैरेललोग्राम होते हैं। तो रेक्टेंगल के लिए हमने क्या माना है, वी माना है, यानी कि V is the subset of parallelogram का कंडीशन क्या है, T, यानी कि V is the subset of T and also rhombus के लिए मैंने माना है Y, तो Y is subset of T। समझ में आ गया, this is your final answer, ठीक है, क्लियर है, समझ में आ गया। तो उम्मीद कर रहा हूं कि आपको ये चीज बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा दोस्तों। ये थोड़ा सा क्रिटिकल था, मतलब मैं हार्ड नहीं बोलूंगा, क्रिटिकल मैं क्यों बोला, क्योंकि इसमें थोड़ा दिमाग लगाना था कि कौन किसका सबसेट हो सकता है, थोड़ा सोचो। तो ये हमने सोचा और तीन ऐसे कंडीशंस बना लिए और तीन के अंदर बहुत सारे कंडीशंस बने हैं जो हम लोग को ये बताता है कि ये इसका सबसेट है, ये इसका सबसेट है, ये हमने बना लिया। तो उम्मीद कर रहा हूं कि ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। बहुत सिंपल था और बहुत ज्यादा इफेक्टिव था। उम्मीद कर रहा हूं कि आपको ये चीज समझ में आ गया होगा दोस्तों। तो बस दोस्तों फिर आज का लेक्चर फिर इसी के साथ मैं समाप्त करता हूं, क्योंकि जैसा मैंने बोला कि हम लोग क्या करेंगे, इस पूरे प्रॉब्लम सेट को बारी बारी से लेके आएंगे, यानी लेक्चर बाय लेक्चर लाएंगे। तो आज दूसरा ही लेक्चर था, इसमें हमने क्वेश्चन नंबर एट तक कंप्लीट कर दिया। अब जो रिमेनिंग क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर नाइन है, टेन है, इलेवन है और आगे के जो भी क्वेश्चंस रहेंगे उसको हम लोग करा देंगे एक छोटे से बेहतरीन लेक्चर में, जो कि होगा लेक्चर नंबर थ्री, और ये पूरा प्रॉब्लम सेट हमारा कंप्लीट हो जाएगा अगले लेक्चर में। तो बस आपको क्या करना है, अगले लेक्चर का इंतजार करना है और ये जो वीडियो है इसको ढेर सारा प्यार देना है, ठीक है। चलो आज फिर वीडियो इतना ही था। Thank you so much for watching this video. ये वीडियो आपको कैसा लगा है और इतने दिनों के बाद हम फिर से एक फ्रेश वीडियो जब लेकर आ रहे हैं आप लोग के लिए, तो आपको कैसा फील हो रहा है डिजिटल बोर्ड के ऊपर पढ़ना, ये मुझे जरूर से कमेंट करके बताना, ठीक है। और अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा, प्रॉब्लम सेट अच्छा लग रहा होगा, वीडियो अच्छा लग रहा होगा, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देना और अपने जितने भी नाइन्थ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स है, फ्रेंड्स है, जितने भी है, सबको शेयर कर देना, ठीक है। और अगर फर्स्ट टाइम आयो चैनल पे, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बाजू में बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.